हेलो गाइस, मैं हूं आर्यन। गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप Bank Of Baroda के Nomination Form Fill Up कर पाएंगे। स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो गाइस, जैसे कि मैं एक वीडियो में कहता हूं कि अगर आप किसी Banking Form Fill Up करते हैं तो कैपिटल लेटर में फिलअप करना आपके लिए ज़्यादा सही रहेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि पहले यहाँ पे आपका ब्रांच का नाम लिखना है। अगर आपको ब्रांच नेम नहीं पता है तो अगर आप चाहे तो आपके पासबुक के फ्रंट पेज से देख सकते हैं, या फिर अगर आप चाहे तो इस बैंक के स्टाफ से पूछ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका नाम लिखना है और आपका एड्रेस लिखना है, यानी आप जिस जगह में रहते हैं वही एड्रेस आपको यहाँ पे लिखना है। लेकिन एक बात का ध्यान आपको यहाँ पे जरूर रखना है कि अगर आपका जॉइंट अकाउंट है या फिर अगर आप जॉइंटली किसी स्कीम में डिपॉजिट करते हैं तब जिन व्यक्ति के साथ आपका जॉइंट अकाउंट है उनका भी नाम आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे ब्रांच का नाम लिखना है और ब्रांच का लोकेशन लिखना है, यानी ब्रांच जिस जगह में स्थित है वही लोकेशन आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नेचर ऑफ डिपॉजिट लिखना है, यानी जिस चीज के लिए आप Nominee रखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे लिखना है, जैसे कि savings account, current account, fix deposit या फिर रिकरिंग डिपॉजिट के लिए भी आप Nominee रख सकते हैं। जैसे कि मेरा सेविंग्स अकाउंट है तो मैंने यहाँ पे सेविंग्स अकाउंट लिख दिया है। उसके बाद यहाँ पे आपको अकाउंट का नंबर लिखना है, यानी मेरा सेविंग्स अकाउंट है तो मैंने यहाँ पे सेविंग्स अकाउंट का नंबर लिख दिया है। उसके बाद अगर आप कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं तो वो यहाँ पे लिख सकते हैं, या फिर अगर आप चाहे तो इसे खाली भी रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको Nominee का नाम लिखना है, यानी आप जिसे Nominee रखना चाहते हैं उनका नाम आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको Nominee का एड्रेस लिखना है, यानी Nominee जिस जगह में रहते हैं वही एड्रेस आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद Nominee के साथ आपका क्या रिलेशन है वो यहाँ पे लिखना है। जैसे कि इस सिचुएशन में Nominee मेरा बड़ा भाई है तो मैंने यहाँ पे एल्डर ब्रदर लिख दिया है। उसके बाद यहाँ पे आपको Nominee का उम्र लिखना है, यानी Nominee का एज कितना है वो आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपका Nominee माइनर है, यानी अगर आपका Nominee का उम्र अठारह साल से कम है, तब Nominee का डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। जैसे कि इस सिचुएशन में मेरा जो Nominee है उनका उम्र सत्ताईस साल है तो मुझे इसे फिलअप नहीं करना है। तो अगर आप किसी माइनर को अगर Nominee रखते हैं तो उनका डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद फिर से यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपका Nominee अठारह साल से कम है, यानी अगर आपका Nominee माइनर है, तो यहाँ पे आपको किसी को विटनेस रखना पड़ेगा। जैसे कि इस सिचुएशन में मेरा जो Nominee है उनका उम्र सत्ताईस साल है तो मुझे इसे भी फिलअप नहीं करना है। तो अगर आप किसी को Nominee रखते हैं और उनका उम्र अठारह साल से कम है तब यहाँ पे आपको किसी को विटनेस रखना पड़ेगा। जैसे कि पहले आपको यहाँ पे विटनेस का नाम लिखना है, उसके बाद यहाँ पे आपको विटनेस का एड्रेस लिखना है और लास्ट में विटनेस का एज लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको प्लेस लिखना है, प्लेस के जगह में आप ब्रांच नेम लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको डेट लिखना है, यहाँ पे आपको वही डेट लिखना है जिस डेट में आप इस फॉर्म को सबमिट करते हैं।
उसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है, या फिर अगर आप चाहे तो थंब इंप्रेशन यानी अंगूठे का छाप भी दे सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे जानकारी रखना है कि अगर आप अंगूठे का छाप देते हैं यानी थंब इंप्रेशन देते हैं तब दो जन को आपको यहाँ पे विटनेस रखना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सिग्नेचर किया है तो मुझे यहाँ पे दो जन को विटनेस रखने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप सिग्नेचर करना नहीं जानते हैं और थंब इंप्रेशन देना चाहते हैं तब दो जन को आपको यहाँ पे विटनेस रखना पड़ेगा। जैसे कि पहले आपको यहाँ पे विटनेस का नाम लिखना है, उसके बाद जो विटनेस रहेगा उन्हें यहाँ पे सिग्नेचर करना है और विटनेस का एड्रेस भी आपको फिलअप करना है। ठीक इसी तरह से सेकेंड विटनेस का इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पे फिलअप करना है। और एक बात का जानकारी आपको यहाँ पे रखना है कि अगर आपका जॉइंट अकाउंट है या फिर अगर आप जॉइंटली किसी स्कीम में डिपॉजिट करते हैं तब जिन व्यक्ति के साथ आपका जॉइंट अकाउंट है उनको भी यहाँ पे सिग्नेचर करना है, या फिर अगर वो चाहे तो यहाँ पे थंब इंप्रेशन यानी अंगूठे का छाप भी दे सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर कोई डाउट रहे तो कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.